देनी शक्ति हमें देन दाता फ्रिंट्स कितनी प्यारी लाइन है उस प्यारी सी प्रेवर से लिए हुए ये प्यारी लाइन और ये सच है कि वो उपर वाला ही वो पावर हाउस है और हम उनसे शक्ति लेते हैं, पावर लेते हैं किसी भी काम को करने की, किसी भी चीज को करने की हम पावर, शक्ति उन उपर वाले से लेते हैं और अगर इस दुनिया में कोई सबसे काइंड होटिर, सॉफट होटिर है न तो वो सिर्फ परमात्मा है, वो उपर वाले गौड है वो हमारे हर सुख दुख में हमारा साथ देते हैं और याद रखना अगर हमारी कोई हेल्प करें न करें बट अगर हम उन उपर वाली पर सच्चे दिल से उन्हें याद करें उन पर विश्वास रखेना तो वो हमारी हर सुख दुख में हमारी मदद करेंगे इस पर एक छोटी सी स्टोरी आपके साथ शेयर करती हूँ एक बार अकपर ने बिर्बल से एक सवाल पूछा और कहा कि इस दुनिया में सबसे बड़ा कौन है मैं या फिर भगवान तो बिर्बल ने बोला कि आप महाराज तो अकपर ने बोला कि तुम अपनी बुद्धी मानी के लिए पूरी दुनिया में जाने जाते हो पर तुम इतने चापलूस कैसे हो सकते हो तो अकपर ने बोला कि तुम अपने राजा को भगवान से बड़ा बताते हो तो बीरबल ने बोला माराज जब आपके राज़े में कोई गलती करता है तो आप उसे कड़ी से कड़ी सजा देते हो और उसे राज़े से निकाल देते हो पर वो भगवान कोई भी गलती करे तो वो भगवान अगर कोई उनसे दिल से माफी मांगी तो भगवान उन्हें माफ कर देते हैं तो तब अगवार को समझ आया कि अगर वो भगवाण पुरी दुनिया को समालता है तो और उन्हें माव भी कर देता है अगर कोई गलती करें तो तो मैं इतना strict, इतना सक्त कैसे हो सकता हूं तो प्रिंस, गौड हम से क्या चाहते हैं ? God हमसे चाहते हैं कि हम कुछ चाहिम उनके साथ spend करें, उनसे कुछ अच्छी अच्छी बाते करें, अपनी इविन दिल की feelings उनके साथ share करें. और मैं अगर अपने बारे में बताऊ ना, तो मेरी सुबह की, मैं अपनी सुबह की शुरुवात God से good morning से करती हूं. और रात को God को good night करना कभी नहीं भूलती हैं, और मैं जो भी काम करूँ इसमें God को जरूर अपने साथ रखती हूं, क्योंकि God मेरे best friend है, और ममा मुझे हमेशा कहती हैं, कि जहां कभी आपको कोई help हो, और ममा पापा भी जहां पर आपके help के लिए जल्दी नहीं पहुंच पा कि तरह हैं, और मुझे अच्छे से याद है कि when I was in first class, second class, तब मैं God is my best friend पर एक पोयम बोली थी, और उसमें मैं class 7, इंटर क्लास में मैं को first prize मिला था, क्योंकि वो मेरी दिल की feelings थी, मेरी एक पोयम ही नहीं बलकि वो मेरी दिल की feelings थी, और उसकी कुछ तो लाइन्स में आपके साथ शेर करूंगी, I got a friend who is powerful above all, hears me every time when I asked and call, offering his hand when he see me down, friends, मैं आप सब से कहना चाहूंगी कि God को अपना best friend बना लो, और कोई भी situation है तो God को चल दी से बुला लो, वो आपके help के लिए जरूर आएंगे, और कभी कभार ऐसा होता है कि हम God से continuously कुछ मांगते हैं, और हमारी वो wish, हमारी वो demand पूरी नहीं हो पाती है, तो हम कहते है कि God तो है ही नहीं, तो एक छोटे से किसे से आपको समझाओंगी, कि एक बार एक बच्चे अपनी मां से कहता है कि हम मुझे वो चाको दे दो, बर मां जानती है कि वो उसका नुकसान होगा, बहुत lost होगा, इसलिए मां से चाको नहीं देती, बच्चा मां को कंदा बोलता है, प्या बोला तो भगवान भी अमिव नहीं देता है जो हमा में अच्छा लगता है, बल्कि वो देता है, जो हमारे लीए अच्छा होता है, तो अपनी life को खूलके जीओ, और अपनी life का remote controllers उलिए और वाली के हाथ देतो अपनी life को खूलके जीए, हसते रहे, मसक्राते रहे, because life is so beautiful